Hey everyone, welcome to Story Bee. तो जल्दी से मुझे बताओ कि दिन में तुम कितने बार नहाते हो, एक, दो या तीन? एट मैक्स एक पर्सन दिन में तीन बार नहा सकता है एंड कुछ कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो दो दो दिन तक नहीं नहाते। और अगर आप ये लास्ट वाले कैटेगरी में आते हो तो डोंट वरी, आप बिल्कुल भी अनहाइजीनिक पर्सन नहीं हो। पता है क्यों? क्योंकि मेडिवल एरा में जो किंग्स एंड क्वींस होते थे ना, वो तो अपने पूरे लाइफ टाइम में एक या दो बार सिर्फ नहाते थे। उन्हें नहाना नहीं पसंद था। And I am not kidding, कुछ रॉयल सच में ऐसे थे जिन्हें लगता था कि हम क्यों नहाए, हम तो गंदगी में जाते नहीं, सो हम गंदे नहीं होते होंगे। दे हैड दिस मिसकंसेप्शन कि डर्टी सिर्फ गरीब लोग होते हैं क्योंकि वो डर्ट में काम करते हैं, पर रॉयल्स क्योंकि खुद अपने साफ सुथरे महलों में रहते हैं तो गंदे क्यों होंगे। Also, some royals thought कि they have this invisible aura around them which is divine, and नहा लिया तो वो ऑरा मिट जाएगा, इसलिए कई दिनों या महीनों तक वो नहाते नहीं थे। Let me tell you about a queen जो सिर्फ अपनी जिंदगी में दो बार नहाई है एंड खुद उसने ये सबको बताया है। सो, साल था 1451 का एंड इसी साल में किंग ऑफ कास्टिल को एक बेटी हुई जिसका नाम इजाबेल द फर्स्ट रखा गया। एंड मेडिवल एरा के दौरान एक मिथ था कि अगर आप ज्यादा ही नहा लोगे तो स्किन पोर्स ओपन हो जाएंगे एंड बाहर की इन्फेक्शियस एयर बॉडी के अंदर चली जाएगी, तो डिसीज के डर से लोग नहीं नहाते थे। एंड सेम चीज इजाबेला ने भी फॉलो की। She never took a bath 1451 से 1504 तक। She was like almost 53 years old and उसकी लाइफ स्पैन में उसने सिर्फ दो बार नहाया होगा, एक बार जब उसका जन्म हुआ था एंड दूसरे बार जब उसकी शादी होने वाली थी। एंड दिस कॉन्सेप्ट ऑफ नहीं नहाना डजंट मीन कि वो लोग अपना हाथ पैर नहीं धोते थे। किंग एंड क्वीन खुद के हैंड्स एंड लेग्स को वॉश करते थे, बट जिसे हम प्रॉपर शावर बोलते हैं वो उस टाइम के लोगों के लिए एक रिलीजियस रिचुअल टाइप होता था। जैसे शादी से पहले क्वीन की दासियां उनके लिए पानी वगैरह रेडी करती एंड एक प्रॉपर बाथ उन्हें देती। तो ऐसा प्रॉपर बाथ इजाबेला ने सिर्फ दो बार उसके लाइफ स्पैन में लिया। एंड बाकी के दिनों में सोप एंड वाटर की जगह वो लोग face powder, natural oils and perfumes का यूज करके डर्ट को हाइड करते थे एंड स्मेल को छुपा लेते थे। देन 1638 में और एक किंग देखने मिला जिसका नाम था king Louis the fourteenth. King Louis को तो पानी से ही डर लगता था, इसलिए उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ तीन बार बाथ लिया। And rest of the time morning में उठ के मेकअप लगाते थे एंड फिर half a bottle perfume use करके कासल में जाके घूमने लग जाते थे। Like you can only imagine महीनों का स्वेट एंड परफ्यूम जब मिलता होगा तो वो कैसे स्मेल करते होंगे। एंड जब ऐसे वियर्ड हैबिट्स की बात हो ही रही है तो क्वीन एलिजाबेथ द फर्स्ट की बात हम कैसे ना करें। क्वीन एलिजाबेथ भी महीने महीने तक नहीं नहाती थी। In comparison to other queens and kings of those era, queen Elizabeth का फ्रीक्वेंसी थोड़ा ज्यादा था एंड एलिजाबेथ के ना नहाने के पीछे रीजन था उनका मेकअप। लाइक वो काफी मेकअप लगाती थी अपने फेस पे गोरा दिखने के लिए एंड रोज उसे साफ ना करना पड़े इसलिए वो कम नहाती थी। इंस्टेंट बॉडी ओडर को छुपाने के लिए परफ्यूम्स यूज करती थी एंड मेकअप कई कई हफ्तों तक वैसे ही रहता था, जिस वजह से एंड में जाके उनका स्किन इतना खराब हुआ। लाइक हम इंडियंस के लिए अब ये आदत जब हम सुन रहे हैं तो बहुत वियर्ड लग रहा होगा, I know आप यही सोच रहे होंगे कि ये लोग कितना स्मेल करते होंगे। सो I don't know तभी का परफ्यूम ऐसे कौन सी चीज़ों से बनता था कि एक एक महीने के पसीने के बदबू को कवर कर ले। That's the truth. Europe की कई रॉयल्स में हाइजीन को लेके बहुत ज़्यादा मिथ था एंड एक डर था जिस वजह से वो नहाते नहीं थे। एंड अगर आपके मन में यह सवाल आ रहा है कि क्या उस एरा के इंडियन किंग्स एंड क्वींस भी ऐसा करते थे, तो जवाब है नहीं। रीजन बीइंग, कोई भी पुराण या वेदास पढ़ लो, उसमें आपको एंशिएंट इंडियन बेदिंग रिचुअल्स मिल जाएंगे, जहां ये बोला गया कि दिन में सिर्फ एक बार नहीं पर दो या तीन बार नहाना चाहिए। एंड क्योंकि हमारे यहाँ एक प्रैक्टिस फॉलो किया जाता था कि नहाने के बाद ही पूजा कर सकते हैं, इस वजह से हाइजीन के मामले में हमारे किंग्स एंड क्वींस बहुत आगे थे। एंड इसीलिए ही शायद हमारे यहाँ की बॉटल्स जो परफ्यूम्स की पहले होती थी वो इतनी छोटी छोटी होती थी, मग भर भर के डालना नहीं पड़ता था हमारे महाराजाओं को, क्योंकि वो रोज नहाते थे। सोचो जब ब्रिटिशर्स आए होंगे इंडिया में तो क्या सीन होगा, कितने लोगों को अपना नाक बंद करना पड़ा होगा। एनीवेज जोक्स असाइड, ये सारी स्टोरीज इसलिए I am telling you क्योंकि I have seen this कि कई लोग वेस्टर्न कल्चर को आग बंद करके फॉलो कर लेते हैं। तो ऐसा मत करो, अच्छी चीज़ है तो ज़रूर फॉलो करो उनके हैबिट्स को, बट ऐसी कई चीज़ है जो हमारे खुद के कंट्री में एंशिएंट टाइम से फॉलो की जा रही है एंड दूसरे जो कंट्रीज है वो अभी जाके उसे फॉलो कर रहे हैं। Like when Britishers came to India they mocked Indians for using water to wash after pooping. वो टिश्यू पेपर को ज़्यादा हाइजेनिक मानते थे, पर आज there are many western countries जिसने टिश्यू पेपर के साथ साथ वाटर भी यूज़ करना शुरू किया है, because tissue is just not enough to keep you clean down there. So yeah that's it. ये थी कहानी मेडिवल एरा के किंग्स एंड क्वींस के बारे में who never like getting a bath. So do let me know your take on this, और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें। Thank you.